Hello everyone, I am Ankush, your physics educator, and welcome to the channel Umeed JEE, a one-stop solution for all JEE preparation. So, अब JEE Advanced में केवल एक वीक रह गया है और I hope आप लोगों की जो तैयारी है वो अच्छे से चल रही होगी, राइट? और मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि ये जो टाइम है इसमें आपको अपने दिमाग और दिल को कोई स्ट्रेस नहीं देना, कोई लोड आपको नहीं देना है, राइट? यहाँ पे इस टाइम पे आपको केवल रिवीजन करना है। जितना भी आपने एक साल या दो साल पढ़ा है उसको रिवाइज करें और ये इंश्योर करें कि आपको सब कुछ याद रहे, राइट? सब कुछ याद रहेगा तभी तो आप एग्जाम में कुछ कर पाएंगे, राइट? तो ये वो टाइम है जब आपको रिवाइज करके जितना भी आपने हार्डवर्क किया है, एक या दो साल जितना भी आपने सीखा है वो सब आपको याद रहे, राइट? ये इंश्योर करना है। प्लस इस टाइम में आपको मॉक टेस्ट देना है और हर एक मॉक टेस्ट के बाद एक डिटेल्ड एनालिसिस करना है। टेस्ट देने से ज़्यादा इंपॉर्टेंट अब हो गया है उसका डिटेल्ड एनालिसिस। उस डिटेल्ड एनालिसिस से आपको बहुत कुछ चीज़ें सीखने को मिलती है, उससे आपको ये पता चलता है कि आप किस टाइप के क्वेश्चंस नहीं कर पा रहे हैं, राइट? तो आप उसमें इंप्रूवमेंट करेंगे। प्लस आप अपनी एक प्लानिंग कर सकते हैं, स्ट्रेटेजाइज कर सकते हैं कि पेपर को कैसे अटेम्प्ट करना है, राइट? वो तभी कर पाएंगे जब आप उसका डिटेल्ड एनालिसिस करेंगे पेपर का, राइट? तो ये कुछ चीज़ें हैं जो आपको इस टाइम करना है। कोई नया कॉन्सेप्ट, कहीं नई नई चीज़ आपको कुछ नहीं पढ़ना है, राइट? क्योंकि वो पढ़ने का फ़ायदा है ही नहीं। तो जो भी आपने पढ़ लिया है उसको बस रिवाइज करें, मॉक टेस्ट देते रहें, उसका डिटेल्ड एनालिसिस करते रहें और चिल मारें, राइट? ज़्यादा लोड देना नहीं है, ऑलराइट। बट ये वाला जो वीडियो है वो किसी और टॉपिक पे है। ये वीडियो है मल्टी करेक्ट क्वेश्चंस। तो आज हम ये सीखेंगे कि JEE Advanced में जो सबसे टफेस्ट सेक्शन है मल्टी करेक्ट क्वेश्चंस। बहुत से बच्चे मेरे पास आते हैं और उनका यही प्रॉब्लम रहता है कि सर मल्टी करेक्ट क्वेश्चंस को कैसे अटेम्प्ट किया जाए, राइट? और यहाँ पे एक फैक्चुअल डेटा मैं आपको देना चाहूँगा। अगर आप पास्ट फ्यू इयर्स का डेटा देखेंगे, लास्ट दो तीन साल का डेटा देखेंगे, राइट, तो आउट ऑफ 18 क्वेश्चंस 8 से 10 सवाल आपके मल्टी करेक्ट क्वेश्चंस होते हैं। तो मतलब टोटल मार्क्स का जो मेजर चंक है वो यहीं में है, वो यहीं पे आने वाला है, राइट? तो इस मेजर चंक से ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स कैसे निकाला जाए और जितने ज़्यादा आप इस सेक्शन के क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, करेक्ट करते जाएंगे, उतने ही आपकी रैंक भी इंप्रूव होती जाएगी, राइट? क्योंकि यही वो सेक्शन है जो डिसाइड करता है रैंक। तो यहाँ पे ये छोटा सा वीडियो मैंने बनाया है जिस पर हम ये सीखेंगे कि जो मल्टी करेक्ट क्वेश्चंस हैं उनको अप्रोच कैसे किया जाए। यहाँ पे मैं कोई कॉन्सेप्ट या कोई थ्योरी आपको नहीं बताने वाला, यहाँ पे सिंपली हम ये बताने वाले हैं कि मल्टी करेक्ट क्वेश्चंस को अप्रोच कैसे किया जाए, राइट? और यहाँ पे कोई मैजिक भी नहीं है ना, कोई मैं मैजिक बताने वाला हूँ कि ये मैजिक कर दिया मल्टी करेक्ट सॉल्व हो गया, ऐसा कुछ भी नहीं है, राइट? ये जो स्ट्रेटजी मैं आपको यह बताने वाला हूँ इसके पीछे आपको प्रैक्टिस भी करनी पड़ेगी, राइट? और आप अगर इस स्ट्रैटेजी को स्ट्रिक्टली फॉलो करेंगे तो आप ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं इस सेक्शन में। ऑलराइट, तो स्टार्ट करते हैं। तो पहला जो चीज़ है जो मैं आपको बताना चाहता हूँ वो है elimination. Big no. Big no का मतलब है कि जैसा आप सिंगल करेक्ट क्वेश्चंस होते हैं उसमें ऑप्शंस को एलिमिनेट करते चले जाते हैं, राइट। वो यहाँ पे नहीं करना है, ठीक है। रीजन बीइंग कि यहाँ पे जो ऑप्शंस है ना इंटरलिंक्ड हो सकते हैं, ठीक है। तो अगर आपने कोई ऑप्शन पढ़ा, हो सकता है आपको लगे कि ये ऑप्शन तो हो ही नहीं सकता, तो उसको एलिमिनेट ना करें, उसको ऑप्शन में रखें, राइट। क्योंकि साइकोलॉजी और जो एग्जाम का प्रेशर है ना वो इतना ज़्यादा होता है कि बाई चांस आपने किसी ऑप्शन को एलिमिनेट कर दिया ना तो उस पर आप देखोगे नहीं, उसको फिर आप मुड़ के वापस देखोगे नहीं, बट हो सकता है कि वो किसी और ऑप्शन से इंटरलिंक्ड हो और वो भी करेक्ट हो सकता है, राइट। तो यहाँ पे पहली चीज़ जो आपको इंश्योर करना है कि कोई भी ऑप्शन को एलिमिनेट ना करो, भले ही आपको ऐसा लगता है कि वो आंसर नहीं हो सकता, वो ऑप्शन नहीं हो सकता, फिर भी उसको ऑप्शन में रखो, फिर उस पर बाद में फोकस करो जब तक कि आप सारे ऑप्शंस पढ़ नहीं लो, राइट। ये पहली चीज़ है, नो एलिमिनेशन। एलिमिनेशन का जो गेम है वो आपका अब खत्म हो चुका है, JEE मेन तक होता है। JEE Advanced में एलिमिनेशन को आप यूज ना करें, राइट। तो ये पहली चीज़ है जो मैं बताना चाहूंगा आपको, हर एक ऑप्शन को अच्छे से पढ़ना है। सेकंड है रीड केयरफुली ईच ऑप्शन। ये मैंने इसलिए बोला है कि मल्टी करेक्ट क्वेश्चन में जो चार ऑप्शंस होते हैं ना, तो आप ये अज्यूम करके चले कि वो चार क्वेश्चंस है, चार डिफरेंट क्वेश्चंस है। हर एक ऑप्शन को एज ए क्वेश्चन पढ़ें, राइट। किसी भी ऑप्शन को छोटा या बड़ा ना माने, कोई भी क्वेश्चन छोटा बड़ा नहीं हो सकता। इसका रीजन ये है कि जो मल्टी करेक्ट क्वेश्चंस है ना, आप अगर हिस्ट्री उठा के देखेंगे, मल्टी करेक्ट क्वेश्चंस को देखेंगे जो कॉन्सेप्ट बेस्ड होते हैं, कॉन्सेप्चुअल बेस्ड, वो बेसिकली मल्टी कॉन्सेप्ट बेस्ड होते हैं। एक ही चैप्टर के मल्टीपल कॉन्सेप्ट उस उस चैप्टर उस क्वेश्चन में यूज होते हैं, राइट। तो हर एक क्वेश्चन में कोई एक डिफरेंट कॉन्सेप्ट यूज हो रहा होगा। तो जब भी आप किसी एक ऑप्शन को पढ़ेंगे तो उसको एज ए क्वेश्चन समझें कि वो एक डिफरेंट क्वेश्चन है, सेपरेट क्वेश्चन है, क्वेश्चन है, उसको आपको सॉल्व करना है, राइट। और जो भी कॉन्सेप्ट पे बेस्ड वो ऑप्शन है उसको रिकॉल करें और सॉल्व कर लें, राइट। तो ये आपको फोकस करना है, एक एक ऑप्शन को केयरफुली पढ़ना है। और हो सकता है कि हर एक ऑप्शन किसी डिफरेंट कॉन्सेप्ट पे बेस्ड हो और मोस्टली वो एक ही चैप्टर के डिफरेंट कॉन्सेप्ट्स होते हैं, राइट। तो जो भी कॉन्सेप्ट का हो वो ऑप्शन वो आप फटाफट रिकॉल करें और उसको सॉल्व करते चले जाएं। तो ये सेकंड चीज़ है जो आपको ध्यान रखनी है। थर्ड चीज़ जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये कि जब भी आप एक एक ऑप्शन को पढ़ेंगे ना, तो ऑप्शन को पढ़ने से पहले क्वेश्चन पूरा पढ़ें। तो मल्टी करेक्ट के जो क्वेश्चंस होते हैं ना, कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चंस, उसमें डेटा डेटा तो ज़्यादा होता नहीं है, बट बिटवीन द लाइंस चीज़ें बहुत छुपी होती है, राइट। तो अगर एक बार आप पढ़ेंगे ना तो हो सकता है आपको समझ में नहीं आए क्वेश्चन, और समझ में भी आ जाए तो फिफ्टी परसेंट या सिक्सटी परसेंट समझ में आए, राइट। तो जब भी कोई ऑप्शन आप पढ़ रहे हैं उससे पहले क्वेश्चन पढ़ें, फिर उस ऑप्शन को देखें, फिर सेकंड ऑप्शन पाएंगे तो उससे पहले फिर से क्वेश्चन पढ़ें, फिर ऑप्शन को देखें, क्योंकि उसमें हो सकता है आप क्वेश्चन को पहली बार पढ़ेंगे तो मिस इंटरप्रेट कर जाए और ऑप्शन आपको आप गलत टिक कर दे, राइट। तो यहाँ पे जब भी आप क्वेश्चन, जब भी आप ऑप्शन पढ़ेंगे तो इंश्योर करें कि उससे जस्ट पहले आपने क्वेश्चन को पढ़ लिया। तो ए ऑप्शन बी ऑप्शन तक तो आपने दो बार क्वेश्चन को पढ़ लिया, उसके बाद आपको क्वेश्चन अपने आप पता चल जाएगा कि एग्जैक्टली पूछना क्या चाहता है, राइट। तो सी ऑप्शन और डी ऑप्शन तक आते आते हो सकता है आप क्वेश्चन फटाफट पढ़ लें, राइट। तो ये दो, ये तीन चीजें थी जो आपको ध्यान रखनी है। अगर ये आप तीन चीजें स्ट्रिक्टली फॉलो करेंगे तो आप इस सेक्शन में ज्यादा से ज्यादा मार्क्स एक्सट्रैक्ट कर पाएंगे, ऑलराइट। तो ये प्रैक्टिस में लाएं, जितने भी दिन बचे हैं, जितने भी मॉक टेस्ट आप देने वाले हैं, उसमें जब भी मल्टी करेक्ट क्वेश्चंस आए ना, तो इन तीनों स्टेप्स को आप फॉलो करें स्ट्रिक्टली और रिजल्ट आपके सामने अपने आप आ जाएगा, ऑलराइट। इसमें हार्डवर्क करना पड़ेगा, ऐसा नहीं कि मैंने कुछ स्टेप्स दे दिए तो अपने आप मैजिक सा आपके क्वेश्चन सही होने लग जाएंगे, ऐसा नहीं है। आपको ये सब जो स्ट्रेटजीज है वो अपने मॉक टेस्ट में फॉलो करनी है और फिर डिटेल्ड एनालिसिस में देखना है कि कैसा रिजल्ट रहा है उसका, ऑलराइट। सो दैट्स इट, इतना ही मुझे बताना था as far as multi correct questions और वो सेक्शन वाला पार्ट इज कंसर्न, राइट। और एक और अनाउंसमेंट मुझे करना है कि अगर आप सिंसियरली uh, और सिस्टमेटिक वे में JEE को क्रैक करना चाहते हैं फॉर नेक्स्ट ईयर, राइट, तो आप हमारा ऑफलाइन बैच भी ज्वाइन कर सकते हैं। और जब आप ऑफलाइन बैच ज्वाइन करेंगे तो आनंद कोड को यूज़ कर लें तो आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा। और फर्दर डिटेल्स के लिए आप ये नंबर पे कॉल कर सकते हैं, ऑलराइट, दैट्स इट। सो आपको अगर वीडियो ल-, अच्छा लगा तो आप लाइक करें, सब्सक्राइब करें, और अगर आपको कुछ डाउट है रिलेटेड टू jee advanced 2022 तो आप कमेंट में हमसे पूछ सकते हैं, ऑलराइट। और अपने दोस्तों के साथ भी वीडियो को शेयर करें। Thank you, bye bye.